नमस्कार, आपका स्वागत है Study with JR में। आज की इस video में हम जैन दर्शन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखेंगे। जैन दर्शन को हमने पिछले video में पढ़ लिया था और जिसके तीन पार्ट्स हैं, पार्ट वन और पार्ट टू और पार्ट थ्री। इन तीनों पार्टों में हमने जैन दर्शन कंप्लीट पढ़ लिया था। और अगर आपको ये पार्ट वन और पार्ट टू, पार्ट थ्री देखने हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप वहाँ से इनके video देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं जैन दर्शन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। तो फर्स्ट नंबर पे क्वेश्चन है, निम्न में से कौन जैन दर्शन की कषायों में नहीं है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा त्याग। इसका आंसर होगा त्याग। क्या नहीं है? त्याग नहीं है। तो हमने बात करी थी कषाय की, तो कषाय कैसे कहते किसे हैं? तो जीवों में उत्पन्न चार कुप्रवृत्तियां। हमने बात करी थी जीव में जो उत्पन्न चार कुप्रवृत्तियां हैं, जीव में चार कुप्र-, कुप्रवृत्तियां हैं, वो कुप्रवृत्तियां कौन कौन सी हैं? पहली है क्रोध, लोभ, मान, माया या मोह कह सकते हैं। कौन कौन सी थी? ये देखिए इसमें लिखा हुआ है यहाँ पर, क्रोध, क्रोध थी, और लोभ, और मान, थर्ड नंबर पे थी मान, और फोर्थ नंबर पे थी माया या मोह कह सकते हैं। तो ये त्याग नहीं थी। तो निम्न में से कौन जैन दर्शन कषायों में नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, ये नहीं है। एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं कि जो या तो नहीं से रिलेटेड पूछते हैं और हम सोचते हैं हाँ पूछ रहा है कषाय पूछ रहा है, तो इसमें ये है कि नहीं है, नहीं क्या नहीं है, त्याग नहीं है, क्योंकि चार चीज़ें थी क्रोध, लोभ, मान, माया, लेकिन त्याग नहीं है इसमें। तो कषाय में जो है, कषायों में जैन दर्शन की जो कषाय है उसमें नहीं है, क्या नहीं है? त्याग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये 2011 में भी आया हुआ है कषाय वाला क्वेश्चन। अब 2012 के क्वेश्चन की बात करें तो जैन दर्शन के अनुसार सत का लक्षण है, तो सत का लक्षण, इसका आंसर क्या होगा? जो नित्य होता है। इसका आंसर क्या होगा? जो नित्य होता है। नेक्स्ट है, जैन दर्शन के अनुसार अणुव्रत का आशय है। जैन दर्शन के अनुसार जो है अणुव्रत का क्या आशय है? तो ये जो हमने बात करी थी पंचव्रत की, तो पंचव्रत के जो हैं दो प्रकार के कौन-कौन से हैं पंचव्रत? पंचव्रत एक तो है महाव्रत और दूसरा है अणुव्रत। तो हमने महाव्रत पढ़ा था जैन दर्शन में, तो महाव्रत जो है वो होते हैं ऋषियों मुनियों के लिए, और जो अणुव्रत होते हैं वो होते हैं गृहस्थों के लिए। तो इसके अंदर पूछ रहा है ये कि अणुव्रत का आशय है, तो अणुव्रत किसके लिए होता है? गृहस्थों के लिए होता है। तो इसका आंसर आएगा गृहस्थों के लिए आचरण के नियम, गृहस्थों के लिए है जैन दर्शन का जो अणुव्रत है, इसका आश्रय क्या हुआ कि गृहस्थों के लिए आचरण के नियम। और हमने बात करी थी महाव्रत की, तो महाव्रत हमने कितने पढ़े थे? पांच पढ़े थे, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह। तो ये तो है महाव्रत, कंफ्यूज नहीं होना है, जो महाव्रत अलग हैं और अणुव्रत अलग हैं। तो ये एग्जाम में आपसे अणुव्रत के बारे में पूछा जा रहा है, तो अणुव्रत जो है वो है गृहस्थों के लिए आचरण के नियम।
नेक्स्ट फोर्थ नंबर पे है जैन दर्शन के अनुसार द्रव्य है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा नित्य और अनित्य। नेक्स्ट है स्यादवाद में चतुर्थ भंग है। स्यादवाद में चतुर्थ भंग क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा, देखिए हमने जो पढ़े थे स्यादवाद में, तो स्यादवाद कहते किसे हैं? पहले हम बात करें कि स्यादवाद कहते किसे हैं, तो स्यादवाद जो है स्याद शब्द से बना है। किससे बना था ये? ये हमने बात करी थी नेक्स्ट video में। स्यादवाद जो है स्याद शब्द से बना है, जिसका अर्थ है दृष्टिकोण या सापेक्षता। तो जैन दर्शन के अनुसार व्यक्ति को अपने प्रत्येक कथन से पूर्व स्याद शब्द का प्रयोग करना चाहिए। ऐसा कौन कह रहा है? जैन दर्शन कह रहा है। क्या कह रहे हैं कि जो व्यक्ति है उसके, उसको क्या करना चाहिए? प्रत्येक कथन से पूर्व स्याद शब्द का प्रयोग करना चाहिए। और इन्होंने जो स्यादवाद को सप्तभंगी नय भी कहा है। और सप्तभंगी नय क्या है? सप्तभंगी नय है सात प्रकार के आंशिक विचार। और सात प्रकार के आंशिक विचार कौन कौन से बताए थे इन्होंने? पहले नंबर पे बताया था स्यात अस्ति, दूसरे नंबर पे था स्यात नास्ति, और तीसरे नंबर पे था स्यात अस्ति च नास्ति च, और फोर्थ नंबर पे था स्यात अवक्तव्य। तो यहाँ पे ये पूछ रहा है फोर्थ नंबर का स्यादवाद में चतुर्थ भंग, तो चतुर्थ भंग कौन सा हुआ? चतुर्थ भंग हुआ स्यात अवक्तव्य। और फिफ्थ नंबर पे क्या था? फिफ्थ नंबर पे था one plus four, one plus four जो है वो था स्यात अस्ति और स्यात अस्ति च अवक्तव्य च, ये था फोर, फिफ्थ नंबर पे। और सिक्स नंबर पे क्या था? स्यात नास्ति च अवक्तव्य च। और सेवन नंबर पे था स्यात अस्ति च नास्ति च और अवक्तव्य च। तो इस तरीके से पूरे हैं। इसमें क्वेश्चन बनाया मैंने चतुर्थ नंबर का। तो किस प्रकार से भी क्वेश्चंस एग्जाम में बन सकते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है कौन से नंबर जो भंग है कौन से नंबर पे आ रहे हैं। तो पहले नंबर पे है स्यात अस्ति, दूसरे नंबर पे है स्यात नास्ति, और तीसरे नंबर पे है स्यात अस्ति च नास्ति च, और फोर्थ नंबर पे चतुर्थ भंग कौन सा? स्यात अवक्तव्य। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? स्यात अवक्तव्य। नेक्स्ट है जैन दर्शन में आश्रव का विपरीत है। आश्रव का विपरीत क्या है? पहले हम बात करें आश्रव की। आश्रव कहते किसे हैं? आप विपरीत कैसे ढूंढेंगे जब आपको पहले पता होगा कि आश्रव किसे कह रहे हैं और इसका विपरीत क्या होगा। तो पहले हम बात करें जैन दर्शन में आश्रव की। तो आश्रव क्या है? हमने बात करी थी कषाय युक्त जीव द्वारा नवीन कर्म पुद्गलों को अपनी ओर आकर्षित करना। कषाय युक्त जीव द्वारा, ये देखिए ये कषाय युक्त जीव है। कषाय युक्त जीव होते कौन है? कषाय हमने पढ़े थे जीव में उत्पन्न चार प्रवृत्तियां कषाय कहलाती है। अभी हमने आगे भी क्वेश्चन में बात करी थी। तो जीव में जो उत्पन्न चार प्रकार की जो कुप्रवृत्तियां हैं, क्रोध, लोभ, मान, माया, ये क्या है? कषाय है। तो इससे युक्त जो जीव है वो क्या करता है? ये कर्म पुद्गल है। देखिए ये कर्म पुद्गल है और इसको कषायुक्त जीव द्वारा नवीन कर्म पुद्गलों को अपनी ओर आकर्षित करना। ये क्या करता है? जो कर्म पुद्गल है उनको क्या करता है? अपनी ओर आकर्षित करता है। अपनी ओर आकर्षित करना तथा कर्म पुद्गलों पुद्गलों का जीव की ओर प्रवाहित होना। कर्म पुद्गल है, ये किसकी ओर प्रभावित हो रहे हैं? जीव की ओर प्रभावित हो रहे हैं। तो इसको क्या कहलाते हैं? इसको कहते हैं आश्रव। इस प्रक्रिया को क्या कहेंगे? आश्रव कहेंगे। और पुद्गल की बात करें तो पुद्गल किसे कहते हैं? भौतिक द्रव्य को हमने बात करी थी पिछले video में, तो भौतिक द्रव्य को पुद्गल कहा जाता है, यानी कि जिसका संयोजन और वियोजन हो सके वो पुद्गल है। तो बात करी थी हमने पुद्गल की। अब बात करें कर्म पुद्गल, तो कर्म पुद्गल किसे कहेंगे? जीव अपने कर्म के अनुसार ही पुद्गल कण को आकृष्ट करता है, इसलिए आकृष्ट पुद्गल कण को क्या कहा जाता है? कर्म पुद्गल कहा जाता है। तो ये जो कर्म पुद्गल है, कर्म पुद्गल का जीव की ओर प्रभावित होना क्या कहलाता है? आश्रव कहलाता है। अब देखिए जो आश्रव का विपरीत, आश्रव का विपरीत कौन होगा? ये तो हमने बात कर ली कि जो कर्म पुद्गल है किसके ओर प्रभावित हो रहे हैं? जीव के ओर प्रभावित हो रहे हैं। अब इसको जो रोकेगा वो ही कर्म पुद्गलों को जीव के ओर प्रभावित होने से जो रोकेगा वो क्या कहलाएगा? वो आश्रव का विपरीत कहलाएगा। तो अब बात करें पहले, सबसे पहले केवल्य की, तो केवल्य ऑप्शन हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि केवल्य मोक्ष है और त्रिरत्नों के द्वारा जब जीव में निहित समस्त कर्म पुद्गल उनके संस्कारों सहित समाप्त हो जाते हैं और जीव पुनः अपनी चारों अनंतताओं को प्राप्त कर लेता है, तो जीव की यह पूर्ण ज्ञान की अवस्था क्या कहलाती है? केवल्य कहलाती है। तो ये आंसर इसका नहीं होगा। नेक्स्ट बात करें निर्जरा की, तो निर्जरा क्या है? पुराने पुद्गल के कणों के क्षय को निर्जरा कहते हैं, तो ये भी नहीं रोकने की बात कर रहा है, ये भी आंसर नहीं होगा। थर्ड नंबर पे बात करें संवर की, तो नए पुद्गल के कणों को जीव की ओर प्रभावित होने से रोकने को संवर कहा जाता है। देखिए हमने आश्रम में बात करी कि जो ये कर्म पुद्गल है ये किसकी ओर प्रभावित हो रहा है? कषायुक्त जीव की ओर प्रभावित हो रहा है, तो इसको क्या कहेंगे? आश्रव। और जो इसको रोक रहा है नए पुद्गल के कणों को जीव की ओर प्रभावित होने से रोकने को क्या कहेंगे? इसको कहेंगे संवर। तो इसका जस्ट अपोजिट कौन सा होगा? जैन दर्शन में आश्रव का विपरीत क्या कहलाएगा? संवर। तो इसका राइट आंसर होगा संवर। अब बात करें गुप्ति की, फोर्थ ऑप्शन भी देख लेते हैं गुप्ति। तो जैनों ने जो है मन, वचन तथा शारीरिक कर्मों का संयम आवश्यक माना है और जैन इन्हें क्या कहते हैं? गुप्ति कहते हैं। जैनों ने जो है मन, वचन, शारीरिक कर्म का संयम आवश्यक माना है और जैन इन्हें गुप्ति कहते हैं। तो ये तो इसका आंसर बिल्कुल हो ही नहीं सकता। तो जैन दर्शन में आश्रव का विपरीत कौन हुआ? जैन दर्शन में आश्रव का विपरीत हुआ संवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन दर्शन के अनुसार पुद्गल नहीं है। तो हमने पढ़ा था पुद्गल जो है चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु। ये पुद्गल चार प्रकार के होते हैं। तो इसमें क्वेश्चन आ रहा है जैन दर्शन के अनुसार पुद्गल नहीं है, तो पुद्गल कौन कौन से हैं? पृथ्वी है, इसमें नहीं दे रखा पृथ्वी, ठीक है। अग्नि है, अग्नि दे रखा है, और जल है, जल भी दे रखा है, वायु है, वायु भी दे रखा है, यानी कि कौन सा नहीं है, नहीं की बात कर रहा है तो कौन सा नहीं है, आकाश नहीं है। क्यों? क्योंकि आकाश हमने पढ़ा था अजीव तत्व जो होते हैं उसके चार प्रकार होते हैं, पुद्गल, धर्म, अधर्म और आकाश। तो ये अजीव जो आकाश है वो किसका किसका प्रकार है? अजीव तत्व का प्रकार है। अजीव तत्व के हमने चार प्रकार पढ़े थे, कौन कौन से? पुद्गल, आकाश, धर्म और अधर्म। तो आकाश जो है किसका है? अजीव तत्व के प्रकार है। और पुद्गल की बात करें तो पुद्गल के चार प्रकार कौन कौन से थे? पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु। तो ये जो है इसका राइट आंसर क्या होगा? पुद्गल नहीं है, पुद्गल नहीं है, आकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जैन दर्शन में बंधन का मूल कारण है। तो इसका राइट आंसर होगा जैन दर्शन में बंधन का मूल कारण है, क्या कारण है? मिथ्या दर्शन। नेक्स्ट देखिए, जैन नीति शास्त्र में सम्यक आचरण का आधार निम्न में से किसे मानता है? तो इसका राइट आंसर होगा सम्यक आस्था व सम्यक दर्शन को। जैन नीतिशास्त्र सम्यक आचरण का आधार किसे मानता है? सम्यक आस्था और सम्यक दर्शन को। नेक्स्ट है, जैनों के अनुसार पांच महाव्रत हैं। पांच महाव्रत की बात करी थी हमने। पांच महाव्रत किसके लिए थे? सन्यासियों के लिए। और जो अणुव्रत थे वो किसके लिए थे? गृहस्थों के लिए। और जैनों के अंदर पांच महाव्रत कौन कौन से हैं तो वो भी हमने बात करी थी। तो पांच महाव्रत हैं सत्य, अहिंसा, ब्रह्मचर्य, अस्तेय और अपरिग्रह। ये पांच महाव्रत हैं। नेक्स्ट है, त्रिरत्न के तीन रत्नों के नाम हैं। तो त्रिरत्न हमने पढ़े थे, त्रिरत्नों के त्रिरत्न थे सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र। तो इसका वो ऑप्शन ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय नैतिक चिंतन में अणुव्रत किसने प्रतिपादित किए? तो अणुव्रत किसने प्रतिपादित किए थे? जैनों ने। इसका ऑप्शन ठीक रहेगा। जैन दर्शन में धर्म है, तो हमने बात करी थी धर्म क्या है? वह अजीव अस्तिकाय द्रव्य जो पुद्गलों को गति करने में सहायता प्रदान करे, क्या कहलाते हैं? धर्म कहलाता है। और अधर्म क्या होता है? गति में अवरोधक होता है। तो हमने यहाँ क्या पूछा जा रहा है? यहाँ पूछा जा रहा है कि जैन दर्शन के अनुसार धर्म है, तो धर्म क्या है? गति में सहायक है। और अवरोधक तो कौन था? अधर्म था। तो धर्म क्या है? गति में सहायक है। फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन है, जैन दर्शन के अनुसार अघातीय कर्म है। तो देखिए हमने कर्म की बात करी थी, कितने? आठ प्रकार के कर्मों की बात करी थी। कौन कौन से कर्म थे? चार प्रकार के तो थे घातीय कर्म और चार प्रकार के थे अघातीय कर्म। तो घातीय कर्म कौन कौन से थे? दर्शनावरणीय कर्म, ज्ञानावरणीय कर्म, मोहनीय और अंतराय। ये चार थे घातीय कर्म। और अब बात करें अघातीय कर्म की, तो अघातीय कर्म है वेदनीय, गोत्र, नाम और आयु। तो इसमें पूछा गया है जैन दर्शन के अनुसार अघातीय कर्म है। तो देखिए दर्शनावरणीय घातीय कर्म है, ज्ञानावरणीय घातीय कर्म है और मोहनीय भी घातीय कर्म है। लेकिन जो वेदनीय है ये किसके अंतर्गत आता है? अघातीय कर्म के अंतर्गत आता है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा?
इसका राइट ऑप्शन होगा वेदनीय। नेक्स्ट है, जैन दर्शन में महाव्रत का आशय है। तो महाव्रत का क्या आशय है? महाव्रत का आशय है सन्यासियों के लिए आचरण के नियम। जो महाव्रत हैं वो सन्यासियों के लिए और जो अणुव्रत हैं वो गृहस्थों के लिए। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? महाव्रत का आशय क्या है? सन्यासियों के लिए आचरण के नियम। नेक्स्ट देखते हैं, जैन दर्शन सभी वस्तुओं में जीव का अस्तित्व स्वीकार करता है। जो जैन दर्शन है वो सभी वस्तुओं में जीव का अस्तित्व स्वीकार करता है, इसीलिए उसे क्या कहते हैं? इसलिए उसे कहते हैं सर्वजीववादी। ये भी हम पिछले video में पढ़ चुके हैं। जैन दर्शन सभी वस्तुओं में जीव का अस्तित्व स्वीकार करता है, इसलिए उसे कहते हैं सर्वजीववादी। नेक्स्ट है सेवनटीन नंबर का, जैन दर्शन में कर्म फलों से रहित जीव कहलाते हैं। तो कर्म फलों से रहित जीव, कर्म फलों से रहित जीव क्या कहलाते हैं? तो ऑप्शन देखिए, पहले नंबर पे है बद्ध जीव। तो बद्ध जीव किसे कहते हैं? जो कर्म फलों से युक्त जीव है। ये तो बोल रहा है कर्म फलों से रहित, और जो बद्ध जीव होते हैं वो कर्म फलों से युक्त जीव होते हैं। नेक्स्ट देखिए मुक्त जीव। मुक्त जीव किसे कहते हैं? जो कर्म फलों से रहित होते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा कर्म फलों से रहित कौन है? मुक्त जीव है। अब बात करें, ऑप्शन देख लेते हैं स्थावर जीव के। स्थावर जीव किसे कहते हैं? कर्मों के अत्यधिक प्रभाववश न्यूनतम चेतन और ज्ञान युक्त जीव जो है वो क्या कहलाते हैं? स्थावर जीव कहलाते हैं। और त्रस जीव की बात करें तो त्रस जीव किसे कहते हैं? अपेक्षाकृत अधिक चेतन, अधिक चेतन जीव जो है वो क्या कहलाते हैं? त्रस जीव कहलाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा कि जैन दर्शन में कर्म फलों से रहित जीव, जो कर्म फलों से रहित जीव है वो क्या कहलाते हैं? मुक्त जीव कहलाते हैं। तो इसके साथ ही हमारा जैन दर्शन कंप्लीट हो गया है। जैन दर्शन के पहले के तीन पार्ट और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का ये पार्ट, तो इस तरीके से ये पूरा चार पार्टों में जैन दर्शन कंप्लीट हो गया है। उम्मीद करती हूँ आपको video अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।